हलो दोस्तों, इडियरे के येड़ोब चैनल पर आपका एगवफिर से स्वागत है आज किस वीडियो में हम आईस्क्रीम और कुल्फी में क्या अंतर होता है और ये एक दूसरे से किस प्रकार अलग होती है उसके बारे में जानेंगे दोस्तों, सबसे पहले बेसिक डिफरेंस तो यह है कि कुल्फी एक प्रकार के टरडिशनल इंडियन डेरी परड़क्ट है जबकि आईस्क्रीम एक कमर्शिल परड़क्ट है आईस्क्रीम बनाने के प्रोसेस बहुत कम्पलेक्स होती है लेकिन कुलफी बनाने के process बिलकुल simple होती है कुलफी में क्या होता है कि कुलफी बनाने के लिए दूद को अच्छे से boil करके उसमें चीनी डाली जाती है इसमें चीनी कंसेंटरेटिव दूद के 2-101 में डाली जाती है थोड़ा ठंडे होने पर उसमें मलाई, नर्ट्स और फ्लेवर डाल के फ्रीज होने के लिए रेफ्रिजेशन में मोल्ड करके रख जिया जाता है और सिंपल कुलफी त्यार हो जाती है दोस्तो आइस्क्रीम में स्टैबलाइजर और इमल्सिफायर का यूज भी किया जाता है जबकि कुलफी में स्टैबलाइजर और इमल्सिफायर का यूज नहीं करना पड़ता आइस्क्रीम में एर इंकोपेट करके ओवरन किया जाता है जबकि कुल्फी में आवरन की कोई जरूत नहीं पड़ती, दोस्तो आइसक्रीम में आटəमेटिक कमर्चल लेवल की रेफ्रिजरिशन की जरूत पड़ती है, जबकि कुल्फी स्मोल स्केल पर मटके में भी तियार कर ली जाती है, आइस्क्रीम के लिए कई प्रकार के commercial refrigerant जैसे ammonia उसके आशकता पड़ती है जबकि कुलफी तो नमक वे बर्फ के mixer में भी त्यार कर ली जाती है जिसमें 1-1 में नमक वे बर्फ होती है दोस्तो आइस्क्रीम समाने रूप से soft वे समूथ बोडी की होती है जबकि कुलफी usually hard वे coarse बोडी की होती है दोस्तो एक मुक के difference यह है कि आइस्क्रीम बनाने की process में पहले आइस्क्रीम मिक्स को freeze किया जाता है फिर package किया जाता है जबकि कुलफी बनाने में इससे ठीक उल्टा होता है कुलफी मिक्स को पहले mold में feel कर दिया जाता है फिर freeze किया जाता है आइस्क्रीम usually last scale पर आइस्क्रीम plants में बनाई जाती है जबकि कुलफी की small scale पर production कि जाती है दोस्तो आइस्क्रीम मुक्खे रूप से पस्चमी देसो यानि western country में परसीद है जबकि कुलफी बारत की परमुख frozen desert है जबकि कुलफी बनाने के लिए continuous process का यूज होता है जबकि कुलफी बनाने के लिए batch method का यूज किया जाता है जबकि कुलफी की comparison में एक expensive product है जबकि कुलफी के मुकाबले आइस्क्रीम की self life ज्यादा होती है आप टेबल के माधिम से आइस्क्रीम वे खुलफी के कुछ difference देख सकते हैं जोस्तो इडेरी पर आप आइस्क्रीम वे frozen desert के बीच के अंतर के बारे में जान सकते हैं इस वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर वीडियो देखने के तो वीडियो को like कर देना और इडेरी चानल को subscribe करकर bell icon को press कर देना